ये डिवाइस है Redmi का Note 9 Pro और आज का वीडियो है tempered glass का। तो आप लोगों के पास अगर Redmi का Note 9 Pro device है तो आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको आइडिया मिल सके कि आपको कौन सा tempered glass लगाना है और उसके लगाने का मैं पूरा प्रोसेस भी बताऊंगा। तो आप देख सकते हैं कि Redmi का Note 9 Pro और Redmi का Note 9 Pro Max recently ही इंडिया में लॉन्च हुआ है और कोरोना वायरस के चक्कर में यहाँ पर डिलीवरी बंद हुआ है, जिसके वजह से आपको tempered glass या फिर back cover नहीं मिल रहा। मैंने इसको पहले ही ऑर्डर किया हुआ था और मेरे पास ये आ गया है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ ये tempered glass कैसा है, कितने प्राइस का है और आपको अपने फ़ोन में इसको कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पर अमेजन से मैंने इसको मंगवाया था, बहुत ही कम प्राइस है इसका और हंड्रेड रुपीज़ के अंदर मैंने इसको मंगवाया है क्योंकि मेरा अमेजन प्राइम मेंबरशिप मैंने ले रखा है, जिस वजह से डिलीवरी चार्जेस मेरा देखने को नहीं मिलता और नहीं लगता है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो tempered glass है मैंने इसको परचेस किया है। कोई भी ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं खुद से ही सारे प्रोडक्ट परचेस करता हूँ और जो अच्छा लगता है मुझे मैं उसके ऊपर ही वीडियो बनाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सोल्यूशन बोल के ये ब्रांड है और यहाँ पर इसका जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा लिखा हुआ है 999, लेकिन मैंने इसको 100 रुपीज़ के अंदर परचेस किया हुआ है। अगर आपका अमेजन प्राइम का अकाउंट नहीं है तो 150 रुपीज़ में आप ये परचेस कर सकते हैं। डब्बे के अंदर एक और डब्बा है जहां पर पूरा प्रोसेस लिखा हुआ है कि आप अगर पहली बार tempered glass अपने फ़ोन में अप्लाई कर रहे हो तो आप कैसे कर सकते हो और काफ़ी आसान सा प्रोसेस है। बस आपको इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको आइडिया मिल सके। और यहाँ पर आप रीड भी कर सकते हैं अगर आपने पहले कभी भी किसी भी डिवाइस में tempered glass नहीं लगाया है तो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर दो वाइप मिलते हैं, यहाँ पर वेट और ड्राई। तो वेट वाला सेक्शन से अपने डिस्प्ले को पहले क्लीन करना है, वो मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमारा tempered glass देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा जो हमारा दो पाउच मिला है उससे हम अब डिस्प्ले को क्लीन कर लेंगे ताकि जो भी डस्ट पार्टिकल है वो सारा यहाँ पर क्लीन हो जाए। उसके ऊपर अगर tempered glass अप्लाई करोगे तो थोड़ा सा भी डस्ट पार्टिकल अंदर नहीं रहना चाहिए, जिसकी वजह से आपका डिस्प्ले दिखने में काफ़ी बढ़िया लगने वाला है। तो मैंने यहाँ पर जो वेट वाला पाउच था उससे मैंने क्लीन कर लिया। उसके बाद जो ड्राई वाला पाउच है उससे आपको पूरा इसको यहाँ पर क्लीन कर लेना है। और जैसे ही आपका जो ग्लास है फुल्ली क्लीन हो जाता है उसके बाद आपको जस्ट आपका जो tempered glass है उसको आपको अप्लाई कर देना है। बस इतना सही करना है और कुछ भी नहीं है। आप किसी भी डिवाइस के लिए अगर लेते हो tempered glass तो आपको बस इतना सा ही आपको प्रोसेस कंप्लीट करना होता है और जस्ट आपका tempered glass यहाँ पर लगता हुआ दिख जाएगा। तो मैंने अपना यहाँ पर जो डिस्प्ले है उसको क्लीन कर लिया है। अब मैं आपको यहाँ पर उसको लगा कर दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको लगाने के लिए इसके ऊपर जो रैप है उसको आपको निकाल देना है, एक प्लास्टिक वाला थिन पेपर उसको आपको निकाल देना है और ग्लास को आपको एज के अंदर पकड़ना है, क्योंकि इसके अंदर आप पकड़ोगे तो ग्लू रहेगा, वो चिपक जाएगा। तो आपको साइड बाय साइड आपको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है पूरे एजेस को और काफ़ी आसानी से उसको अपने डिस्प्ले के ऊपर एक साइड से रख देना है। दोनों साइड से मत रखना, पहले एक साइड से रखना, उसके बाद ये धीरे धीरे जिसका एयर अंदर वाला है वो सारा निकल जाएगा और ये जो डिस्प्ले के साथ जो tempered glass है काफ़ी अच्छे से परफेक्टली फिट हो जाएगा और अपने फ़ोन में आप इसको काफ़ी आसानी से यूज़ कर पाओगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपके फ़ोन को प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि यहाँ पर फ़ोन के अंदर जो ग्लास है वो कभी ना कभी तो स्क्रैचेस वगैरह उस पर पड़ ही जाएंगे, तो एक्स्ट्रा लेयर के लिए आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और जैसे कि लोग हमेशा ही नए फ़ोन के अंदर इसको ट्राई करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये tempered glass पसंद आया होगा। इसका प्राइस भी काफ़ी अच्छा है, मैंने इसको लगाने का प्रोसेस भी बताया। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।